नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है CivilPlusiT Techno। तो दोस्तों, आज के वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं पूर्वांचल एक्सप्रेस के बारे में। जैसा कि आप जानते हैं, पूर्वांचल एक्सप्रेस की जो टोटल लेंथ बताई जा रही है वो 340 किलोमीटर है। इस प्रोजेक्ट की टोटल कॉस्ट बाईस हज़ार चार सौ चौरानवे करोड़ है और ये प्रोजेक्ट मोस्टली बिहार, उत्तर प्रदेश और दिल्ली को आपस में जोड़ने के लिए बनाया जा रहा है, जिससे कि यूपी से लेके दिल्ली तक पहुंचने में जो समय पहले 12 या 13 घंटे लगते थे वो अभी 10 घंटे का रह जाएगा, जिसके लिए इस प्रोजेक्ट को बनाया जा रहा है और इससे लोकल डिस्ट्रिक्ट्स या फिर जो विलेजेस हैं उनकी कनेक्टिविटी काफ़ी बढ़ जाएगी। इस एक्सप्रेसवे को फ़िलहाल के लिए छः लेन का बनाया गया है और भविष्य में इसे आठ लेन का भी किया जा सकता है। इस प्रोजेक्ट के अंतर्गत असेस कंट्रोल एक्सप्रेसवे का निर्माण किया जाएगा और पहले से बने हुए एक्सेस कंट्रोल एक्सप्रेसवे को कनेक्ट किया जाएगा। ये एक्सप्रेसवे ये एक्सप्रेसवे लखनऊ डिस्ट्रिक्ट के चांद सराय विलेज जो कि गोसाईगंज के पास है उसको आपस में कनेक्ट करती है। इसके अलावा इस एक्सप्रेसवे का प्रयोग हैदराई विलेज जो कि नेशनल हाईवे इकतीस इकतीस को गाजीपुर डिस्ट्रिक्ट के भीतर आने की वजह से इसको जोड़ती है एक्सप्रेसवे के साथ में, जो कि पूर्वांचल प्रोजेक्ट के अंदर आता है। इस प्रोजेक्ट को पूरा करने के लिए जिसका जिस डिपार्टमेंट ने कॉन्ट्रैक्ट लिया है वो है Uttar Pradesh expressway industrial development authority. इस प्रोजेक्ट का कार्य 10 अक्टूबर 2018 में शुरू किया गया था और इसे पहली बार 16 नवंबर 2021 में पब्लिक के लिए शुरू किया गया, जो कि अभी रिसेंटली 16 नवंबर को किया गया है। 2015 में उस समय के चीफ मिनिस्टर जो कि यूपी के थे अखिलेश यादव के द्वारा इस प्रोजेक्ट का अनाउंसमेंट किया गया था। उस समय इसे लखनऊ आजमगढ़ बालिया एक्सप्रेसवे के लिए बनाया जाना था, पर वर्तमान सरकार जो कि योगी आदित्यनाथ जी के द्वारा इस रूट को चेंज कर दिया गया है और इसे अभी बदलकर लखनऊ आजमगढ़ एक्सप्रेस गाजीपुर कर दिया गया है। इस एक्सप्रेसवे को एक्सपेंड करने के लिए इसे वाराणसी आजमगढ़ हाईवे के साथ भी जोड़ा जाएगा। Uttar Pradesh expressway industrial development authority के द्वारा एक अलग से gorakhpur link expressway भी बनाया जाएगा, जिसके द्वारा जैतपुर विलेज जो कि गोरखपुर डिस्ट्रिक्ट में आता है पूर्वांचल प्रोजेक्ट के द्वारा जोड़ा जाएगा। इसके साथ ही सलारपुर विलेज जो कि आजमगढ़ डिस्ट्रिक्ट के भीतर आता है, उसे भी पूर्वांचल एक्सप्रेस में ही जोड़ा जाएगा। कंस्ट्रक्शन वर्क आइटम की बात करें तो इसमें 22 फ्लाईओवर, सात रेलवे ओवर ब्रिज, सात मेजर ब्रिज, 114 माइनर ब्रिज, छः टोल प्लाजास, 45 इसमें व्हीकुलर अंडरपास जिसे आप वीयूपी भी कहते हैं। इसके अलावा इसमें एक सौ उनतालीस लाइट वीयूपी, सत्तासी पेडेस्ट्रियन अंडरपासेस और 525 बॉक्स कलवर्ट का भी निर्माण किया जाएगा, जिन पर कि 11,216 करोड़ रुपए का खर्चा आएगा, जो कि प्रोजेक्ट की टोटल लागत जो है वो 22 करोड़ चार सौ चौरानवे करोड़ है, उसका आधा काउंट होता है। तो दोस्तों आज की वीडियो में आपके लिए इतना ही। इसके रिगार्डिंग कुछ भी और जानकारी लेने के लिए मुझे कमेंट करिए। उसके अलावा चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए एंड शेयर करिए। और इस वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। इसके रिगार्डिंग आपको कुछ वीडियो मेरे लिंक की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे या फिर एंड स्क्रीन पे आपको मिल जाएंगे। Thank you.